Hello my dear lovely babies, how are you all? I hope you all are fit, fine and very happy at your home. Are you happy at your home? क्या आप घर पर खुश हैं? Yes. Oh wow, very good. तो आप घर पर खुश हैं। हम्म तो are you enjoying the weddings and holidays? अभी शादियाँ बहुत हो रही हैं ना, एंजॉय कर रहे हैं आप? Yes, good. So basically आप मुझे क्वेश्चन के आंसर यस या नो में देंगे, है ना? जैसे अभी आपने यस में दिए दोनों क्वेश्चंस के आंसर। अगर मैं पूछ रही हूँ are you sad at home, क्या आप दुखी हैं घरों पर? नो, आप घर पर दुखी नहीं हैं। सो आंसर आपने यस या नो में दिया, ठीक है ना? आज हम यस और नो वाले क्वेश्चंस ही पढ़ने वाले हैं। They can begin with one of the following verbs. आज हम ये पढ़ने वाले हैं यस और नो वाले, जो सिर्फ जिनका आंसर सिर्फ यस और नो में आता है, ऐसे कुछ क्वेश्चंस होते हैं। और ये क्वेश्चन कहाँ से शुरू होते हैं? इज एम आर से, वॉज वर से, हैज़ have had से, will shall should say, can could would say, ठीक है? वेल, ये तो हमने देख लिया कि क्वेश्चन इस तरह से शुरू होते हैं। तभी तो मैंने आपसे पूछा था आर यू हैप्पी, क्या आप खुश हैं? अब हम इनमें से कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Study the following questions and their answers. हम इनके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। Is Namya going to school? क्या नम्या स्कूल जा रही है? Yes she is. Yes she, Namya की जगह पर she and is का is, same to same, ठीक है ना? अब ये नम्या की जगह पर शी क्यों आया? रिमेंबर हमने प्रोनाउंस पढ़े हैं जिसमें हमने पढ़ा है कि किसी भी नाउन को बार बार यूज़ करने के बदले जो वर्ड्स हम यूज़ करते हैं वो प्रोनाउंस कहलाते हैं। जैसे कि नम्या की जगह पर शी, क्योंकि नम्या एक गर्ल है इसलिए शी। हाँ वह जा रही है। आर द गर्ल्स डांसिंग? क्या लड़कियां नृत्य कर रही हैं? यस दे। द गर्ल्स की जगह पर दे है ना, एंड are का आर। यस they are, हाँ वे कर रही है। जब हम सिर्फ हाँ बोलकर और इतने दो वर्ड्स में लिख दे रहे हैं तब भी हमारा पूरे के पूरे सेंटेंस का, पूरे पूरे क्वेश्चन का आंसर हमको मिल रहा है, right? Next one is were you happy there? क्या आप वहाँ खुश थे?
अब आप बताइए क्या आंसर आया? यस I was. जब मैं आपसे पूछ रही हूँ तब आप मुझे जवाब देंगे तो आप अपने बारे में जवाब देंगे ना, तब आप यू नहीं कहेंगे, तब आप तो आई कहेंगे। हाँ मैं था। यू के साथ वर लगता है और आई के साथ वॉज लगता है, ठीक है। ये हमको याद रखना है कि आई के साथ हमको वॉज लगाना होगा, ठीक है, और यू के साथ हमेशा वर लगता है, यू के साथ वॉज नहीं लगता है। अब नेक्स्ट क्या है? Has Abhi Abhi a big kite. Has Abhi a big kite. क्या अभी के पास, हैज मीन्स यहाँ पर होगा अभी के पास एक बड़ी काइट है, बड़ी पतंग है। यस he has. Has का हैज हुआ और अभी चेंज हो गया ही में, ये हो गया हमारा pronoun, right. Yes he has. Next one is should we help this man. क्या हमें इस आदमी की मदद या सहायता करनी चाहिए? Should means करनी चाहिए, करना चाहिए। यस we should. यहाँ पर कोई चेंज नहीं हुआ, वी का वी और शुड का शुड. हाँ हमें करनी चाहिए। So this was the page number 42 in grammar book. ठीक है, ये Part 1 था। We are going to learn the part 2 very soon, जिसमें हम 43 पेज नंबर का ये 20 क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। ठीक है, these are the 20 questions जो हमारे और भी एग्जाम्पल्स हैं जिनको हमें यस के साथ आंसर करना है। और हम यहाँ पर देखेंगे कि कौन सा वर्ब कैसे चेंज हुआ है और किस नाउन की जगह पर हमने कौन सा प्रोनाउन लगाया है। देखो ये सब वर्ब्स है ना, is am are, was were, has have had, will shall should, can could would. Okay, so enjoy learning and have a blessed day. Bye bye.